महाशिवरात्री के अफसर पर देश के हर कोने में बाबा महकाल के जैकारों की गोंज है शिव मंदिरों में दर्शन के लिए सुबा से ही भक्तों के आने का सिलसला शुरू हो चुका है जबलपूर के कचनार शिव मंदिर में भी कुछ ऐसा ही नजारा देखनी को मिल रहा है आसबा से ही श्रदालू भगवान शिव की पूजा अठना करने के लिपाट से हैं शिव महिमा का ये सिलसला देर राद तक यूनी चलता रहेगा पूर्देश में आज महाशिवरात्री की धूम है और महाशिवरात्री के इस पावन मौके पर कमाम जो देवी देवाले हैं भगवान शिव के जो मंदिर है वो पूरी तरह सजे हुए और लगातार सुबे सूरज की पहली किरन के साथ ही जो है श्रदालू भक्तगणों का जो है आना का सिल्चिला जारी है जवलपूर या बोले इसको मद्य भारत की सबसे बड़ी मूर्ती इसको कहीं है कचनार सिटी में जो इस्ते थे शिव जी की प्रतिमा है जहां पर शिव जी ध्यान मुद्रा में बैठे हुए ठीक उसके न जिनने सपना संजो हुआ था कि एक शहर के लिए क्सेमृती बनाएंगे शृव जी की जो अपने आप में एक स्मरिणी है होगी कैसे ख्याल आ जिव को एक शृव जी की मूर्ति बनाना चाहिए यहां पर कचिनार सिटी में जहां पने बनाई है dispte appreciate co dei आ बैंगलोर में एक बनाने का काम तो वहीं से उनका नंबर लेके आये थे तो वह बैंगलोर से 600 किलमीटर दूर एक गाउं था वहां रहते थे उनको वहां से लेके आये वह अपनी पूरी टीम के साथ आये तीन साल यहां रुके हैं और उनने फिर उसके बाद में इस मूर्थी का निर्माण किया खुशी तो होती है वैसे जवलपूर को हमारे किसी और चीज के आउशकता नहीं है लेकिन जब इश्वर ने खुदी उसको संसकार धानी बनाने के लिए अपनी दरफ से एक बड़ा योगदान कर दिया तो संसकार धानी जबलपूर में ये शिव जी की जो मूर्ति है अपने आप में एक ऐसी मूर्ति है जो लोगों के लिए ध्यान आकर्शन का केंद्रती इस मूर्ति को देखने के लिए लोग बहुत दूर-दूर से आते हैं आज महाशिवरात्री का पर्व है और महाशिवरा सब्सक्राइब का लगतार जो है ताता लगा हुए कैमराबन सुरेन पडेल के साथ में सोनी बंसल न्यूस जबलपूर